एवरीवन, स्टडी विद अस में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम people and environment के MCQ पर डिस्कस करेंगे, जिसे हम हिंदी में कहते हैं लोक और पर्यावरण। ठीक है, तो ये टॉपिक जो है वो सुपर इंपॉर्टेंट है आपके यूजीसी नेट पेपर 1 के एग्ज़ाम्स के लिए। तो ये एक प्रकार का रिवीजन वीडियो है जिसमें वो सभी क्वेश्चंस लिए गए हैं जो कि हाल ही में एग्ज़ाम्स में पूछे गए हैं। ठीक है, तो आप कह सकते हैं ये प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस हैं। तो इस तरह की वीडियो अगर आपको पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसे ही रिवीजन वीडियोस आपको मिलते रहें। और अगर आप हमारी पहले की वीडियोस को देखना चाहते हैं जहां पर जो टॉपिक है उसको अच्छे से समझाया गया है तो आप वो वीडियोस को भी देख सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसके लिए आपको कोई पैसे नहीं देने हैं। आप उसके लिए करना आपको ये है कि लिंक पे जाना है, डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन नीचे लिंक दी गई है और उस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप फोल्डर पे चले जाएंगे जो हमारा बना हुआ है, फोल्डर कहें या फिर कहें प्लेलिस्ट, जहां पर हर टॉपिक पर वीडियोस आपको मिल जाएगी। ठीक है, स्क्रॉल करके आपको नीचे जाना पड़ेगा, वहाँ पर वो वीडियो है, क्योंकि वो बहुत पहले डाली गई थी तो इसलिए वो नीचे हो गई है। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। रिवीजन वीडियो है तो आंसर्स पहले आपको गेस करने हैं, फिर मैं इसके आंसर्स आपको बताऊंगा और देखें कि कितने क्वेश्चंस आपको इसमें से आते हैं। पहला सवाल ये है कि ऊर्जा के निम्नलिखित स्रोतों में से कौन सा भारत में अधिकतम संभाव्य या फिर साक्य रखता है। ठीक है, तो सही आंसर हो गया इसका ऑप्शन नंबर सी, समुद्री तापीय ऊर्जा, समुद्री तापीय ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा में प्रदूषण का स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है। ठीक है, प्रदूषण का स्रोत कौन सा नहीं है बताना है हमें। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number D. Option number D, hydro power plants जो होते हैं उससे प्रदूषण नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है। देखिए 2011 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था और 2018 के एग्जाम में भी ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। ठीक है, इनमें से कौन सा प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो उसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, नाभिकीय दुर्घटना जो होती है ये प्राकृतिक आपदा नहीं मानी जाती। ठीक है, जबकि भूकंप हो गया, आकस्मिक बाढ़ का आना, सुनामी का होना, ये सारे के सारे प्राकृतिक आपदा की श्रेणी में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकीय पदचिन्ह क्या निरूपित करता है? क्या निरूपित करता है?
तो आंसर आपने गेस कर लिया होगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वन क्षेत्र को निरूपित करता है। याद रखें वन क्षेत्र को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा कार्य योजना प्रारंभ की गई थी, कब प्रारंभ की गई थी गंगा कार्य योजना? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1986 में, 1986 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में, अच्छा एक क्वेश्चन, ओके, तो एक क्वेश्चन आपके लिए है, आपको ये बताना है कि जो नमामि गंगे परियोजना थी वो कब शुरू की गई थी। ये क्वेश्चन आपके लिए है, कमेंट में मुझे इसका आंसर जरूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के शक्ति खंड में भाग की दृष्टि से ऊर्जा के स्रोत का सही क्रम क्या है? ठीक है, शक्ति खंड में देखा जा रहा है और ऊर्जा के स्रोत बताने हैं, तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, न्यूक्लियर, फिर जल, फिर वायु और फिर तापीय ऊर्जा आती है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। सबसे अधिक शक्ति जो होती है किस ऊर्जा में होती है? तो न्यूक्लियर, फिर जलीय ऊर्जा, फिर वायु ऊर्जा, फिर तापीय ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेयजल में उचित से अधिक मात्रा में होने पर क्रोमियम एक संदूषक के रूप में कारक होता है, किस समस्या का कारक होता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यकृत और गुर्दा संबंधी समस्या जो है उत्पन्न होती है इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीतकालीन धूम्र या धूम कोहरा के प्रमुख पुरोगामी होते हैं, तो उसका आंसर है option number B, and nitrogen और हाइड्रोक्साइड, सॉरी हाइड्रोकार्बन, ठीक है, नाइट्रस ऑक्साइड और हाइड्रोकार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लैश फ्लड जिसे हम कहते हैं, फ्लैश फ्लड घटित होती है जब वायुमंडल कैसा होता है? देखिए अब तो आपको ये देखिए तख्त क्षणिक बाढ़ के बारे में यहाँ दे रखा है, तो आपको इसे इंग्लिश में भी याद रखना है, ठीक है, इसे फ्लैश फ्लड कहते हैं, ठीक है, फ्लैश फ्लड। तो कह रहा है कि ये घटित होता है जब वायुमंडल में क्या हो, तो इसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, संवहनिक दृष्टि से अस्थिर होता है तथा उसमें यथेष्ट वायु प्रबल होती है, ठीक है, कब? फ्लैश फ्लड के समय।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में महानगरों में वायु प्रदूषण का प्रमुख स्रोत है। वायु प्रदूषण का प्रमुख स्रोत है कौन सा? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, परिवहन खंड या कहें कि ट्रांसपोर्ट सेक्टर। ये वायु प्रदूषण का महत्वपूर्ण स्रोत माना जाता है नगरीय क्षेत्रों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार की जलवायु कार्य योजना के अंतर्गत आठ लक्ष्यों में निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित नहीं है? कौन सम्मिलित नहीं है? तो सही आंसर इसका नाभिकीय ऊर्जा, option number D correct answer है, नाभिकीय ऊर्जा। ठीक है, नाभिकीय ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन सर्वप्रथम आरंभ किया गया था। चिपको आंदोलन सर्वप्रथम आरंभ किया गया था। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सुंदरलाल बहुगुणा द्वारा। सुंदरलाल बहुगुणा द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेयजल में कुल द्रवीभूत ठोस पदार्थ का सांद्रण निम्नलिखित से अधिक नहीं होना चाहिए। निम्नलिखित से अधिक नहीं होना चाहिए। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 500 mg लीटर से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंख में जलन के लिए उत्तरदायी प्रकाश रसायन युक्त धूम कोहरे के घटक हैं। सही आंसर इसका option number C, S C H O एवं पैन। कल मैंने पैन का फुल फॉर्म पूछा था तो लोगों ने इसका फुल फॉर्म जो है बताया कि वो पैन कार्ड नहीं होता, पैन कार्ड का फुल फॉर्म बता दिया। ठीक है ना, ये गलत है, मैंने पैन कार्ड वाला फुल फॉर्म नहीं पूछा था। इसे Environment की दृष्टि से अगर आप देखेंगे तो पैन का फुल फॉर्म कुछ और है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वालामुखी उद्गार प्रभावित करते हैं, प्रभावित करते हैं। 136 जो क्वेश्चन है इसका सही आंसर जो हो गया वो हो गया ऑप्शन नंबर डी, स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 137 यानी एक सौ सैंतीसवां सवाल। अब ये कथन और कारण वाला दिया गया है। कथन और कारण, एक कथन क्या दे रखा है कि कुछ कार्बनिक एयरोसॉल कैंसरजन हो सकते हैं, ये कथन कहता है। और कारण क्या कहता है, उसमें बहुचक्रीय एरोमेटिक कार्बो सॉरी हाइड्रोकार्बन हो सकते हैं।
तो इसका सही जो आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। दोनों सही हैं और व्याख्या भी इसकी सही की गई है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा प्राकृतिक प्रकोप संपत्ति और जीवन को अधिकतम नुकसान पहुंचाता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, जल और मौसमी प्रकोप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाइऑक्सीजन किससे उत्सर्जित होता है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, प्लास्टिक दहन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक बालक के लिए एक पेड़ का नारा किस आशय से गढ़ा गया है? तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए, सामाजिक वन कार्यक्रम। सामाजिक वन कार्यक्रम के तहत जो है ये नारा गढ़ा गया था, प्रत्येक बालक के लिए एक पेड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से बायोगैस का प्रमुख तत्व कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब इसमें अभी कथन और तर्क दे रखा है। अभी कथन ये कहता है कि संसार में समग्र रूप से पिछड़े सॉरी पिछले कई दशकों में पर्यावरण बिगड़ा है। तर्क ये दिया जा रहा है इसमें कि संसार की जनसंख्या में महत्वपूर्ण बढ़ोतरी हो रही है। तो सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ए और आर सही है, लेकिन जो इसका स्पष्टीकरण दिया गया है वो सही नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन और डिस्कस कर लेते हैं। मौसम का परिवर्तन किस पर प्रभावी होता है? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा भूमि की नमी पर, वन अग्नि पर और बायोडायवर्सिटी पर, यानी जैव विविधता पर। सही आंसर है option number B, option number B. तो ये तो था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने लगभग 20 से 22 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं पर्यावरण के। और ऐसी वीडियो अगर आपको पसंद आती हो तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ताकि ऐसी ही रिवीजन वीडियोज़ आपको मिलते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.